सिक्षण अब्रूच के इस चौथे वीडियो में आप सभी प्रतियों का पुना एक बार श्वागत है। आज के इस वीडियो में हम लोग सिक्षण अब्रूच के बच्चे वे कुछ महत्पुल बिंदियों की चर्चा करेंगे। इसके बाद इस प्रूच परिक्षण के लिए सेक्षण अब्रूच का एक वीडियो और अपलोड किया जाएगा। उसके बाद फिर हम लोग गूगल मीट के जरीए आनलाइन माध्यम से। अभी तक जो भी सैधानतिक रूप से ये चीजें हम लोगों ने पढ़ी है, समझी है, जानी है। अब हम ये देखेंगे कि किस तरीके से इस पे बेस्ट क्वेश्टन्स परिक्षाओं में पूछे गए हैं। और किस तरीके से बनाया जाते हैं। फिर जब डीटेल में हम लोग उस पर डिसकस्न करेंगे तो ये काफी कुछ है ये जो पीडियाफ है या नोट्स है वीडियो इसका मतलब आपको समझ में आएगा। और फिर इसके माध्यम से आप बहुत ही प्रभावतारीक तरीके से शिक्षन अगुरुच के लगभग सारे कुश्चन को हल करने की स्थिति में आ जाएंगे। शिक्षन विधियां जैसा कि आप सभी को पता होगा कि जो अध्यापक होता है जब वो कक्षा में जाता है तो अपने विशय और उसके प्रकित प्रकरण के प्रकित के अन्रूप आनेकों प्रकार की जो टीचिंग मेथट्स होती हैं शिक्षन विधियां होती हैं उनका प्र अगर हम देखें तो शामाने तोर पर एक सिच्छक के जो पढ़ाने का धंग होता है, उसकी जो शैली होती है, उसका जो तरीका होता है, उसी को हम सिच्छन बिधी कहते हैं, और सिच्छन बिधी का किस तरीके से चैन किया जा है, कैसे इसका निधारन किया जा है, इन सब का उसके आधार पर ही हमें विभिन्य प्रकार की शिक्षण विधियों का प्रियोग करना चाहिए, कि वो पाठ्वस्तु समाजिक अध्यान की है, गडित की है, विज्ञान की है, भासा की है, परियावड़ी अध्यान की है, और उसका topic क्या है उन सबके आधार पर ही हम यह तय करते हैं कि नहीं कौन से सिक्षन विधी का हम प्रियोग करेंगे कुछ प्रमुक्ष जो सिक्षण विदियां हैं प्राया है जिनका कक्षा सिक्षण में प्रियोग किया जाता है वो इस प्रकार है यद्यब की बहुत सारी सिक्षण विदियां हैं लेकिन इस छोटे से वीडियो में उन सब का चर्चा करना संभव नहीं है फिर भी मैंने कोशि कि जो महदपूर सिक्षण विदिया है उस पे जो आधारित क्वेस्चन्स आएं आप लोग उसको कर लें जो सबसे पुरानी और सबसे परंपरागतिक सिक्षण विदी है जिसका बहुतायत में आज भी हमारी रक्षाओं में प्रियोग हो रहा है वो है ब्याख्यान विदी ल प्रफ्तिकरण देता है यह विख्यान विदी जो होती है बड़े कक्षाओं के लिए उच कच्छा के विद्यार्थियों के लिए ज्यादा उपियोगी होती है छोटी कच्छाओं के बच्चों में इसका प्रियोग करने पर बहुत अच्छा परडाम नहीं आता है और इसकी और उसके साथ ही साथ ब्याख्यान विधी में कई सारी अच्छाईयां होती हैं कई सारी कमियां होती हैं लेकिन कुछ ऐसे बिंदो और पहलू हैं अगर जिनको हम ध्यान में रखें तो इस ब्याख्यान विधी का एक बहतर और प्रभावी प्रियोग किया जा सकता है जैसे क जब आप lecture दें या ब्याख्यान क्लास में दे रहे हों तो उस दोरान अनेक प्रकार के TLM यानी सायक सिछन सामगरी है उसका प्रयोग करें उसके माध्यम से lecture देने की कोशिश करें स्यामपट का पूरा का पूरा प्रयोग करें इस्तिमाल करें स्यामपट पर चीजों को लिख के explain करके example उधारान ग्राप्स के माध्यम से समझाएं लेक्चर दें और विद्यार्थियों को सहभागी बनाने के लिए उनको अपने इस लेक्चर में सामिन करने के लिए उनसे प्रभावसाली बना सकता है इसके बाद दूसरी जो विदी आती है वो है प्रदर्शन विदी या ड्रिमांस्ट्रेशन मेथड जिसमें ग्राफ चार्ट्स या वस्त्मों को कक्षा में लाके अध्यापक उनको ड्रिमांस्ट्रेट करके as it is उनको दिखा के कोई तथ या प् बच्चों के लिए काफी प्रभावसाली होती है इसके माध्यम से बच्चे जो है चीजों को श्वयंग देख कर सीखते हैं उसका निरिक्षन करते हैं उसमें अपनी मर्जी से उलट-पुलट करते हैं चिंतन करते हैं सोचते हैं विचार करते हैं जिसके माध्यम से वो इसके जो जनक हैं वो आर्म स्ट्रांग हैं इस विधी में जो छात्र होता है वो स्वैंग खोज कर सीखता है उनको अध्यापक एक मार्गदर्शन देता है रास्ता देता है उनके सामने समस्यां रख देता है और उनका समाधान उनको अपने तरीके से स्वैंग गत्विधी कर कि खोज के सीखना होता है, अध्यापक एक तरह से केवल माघधर्सक होता है, पत्पदर्सक होता है और वो है एक कोई प्रयोग या कोई प्रजक्ट दे के विध्यार्थियों को उनके मन मस्तिष में नए नए प्रकार के ज्ञान भरने की कोशिश करता है। उसके बाद आता है प्रजेक्ट भी धी। प्रजेक्ट भी दिया, प्रयोजना भी मिदी, इसके जो प्रवर्तक थे, जान डीवी के जो शिश्य थे, डबलुँ एच किलपैटreek वो थे, मुक्री रूप से यह भी मिदी जो जान डीवी का प्रयोजन वाद का सिध्धान ताया इसके माध्यम से सामाजिक विषय का सिक्छन है, वो काफी आसानी से किया जा सकता है, छोटे छोटे बच्चों को समुहों में बना कर, उनको किसी भी सामाजिक विषय पर प्रोजेक्ट देके, उनको उस सामुहिक रूप से प्रोजेक्ट को करवा कर कई सारी गुणों और विश्यस्ताओं को उनके अंदर हम स्थापित कर सकते हैं और इसके माध्यम से जो बच्चे सीखते हैं जो उनको ग्यान प्राप्त होता है वो स्थाई होता है चुकि बच्चे खुद करके सीखते हैं उस पक्रिया में सामिल होते हैं इसलिए वो ज्यादा पर्मानेंट लर्निंग होती है और इसके माध्यम से जो चात्र जो चीज़ें सीखते हैं उसमें एक साटिस्फेक्शन और हात्मसंतुष्ठी का भाव भी आता है क्योंकि वो खुद चीज़ों को अपने हिसाब से सीख रहे होते हैं अगली जो विदी है वो बिशलेशन विदी है जैसा कि आप सबको पता होगा कि विशलेशन में हम करते क्या है कि किसी संपुड पार्ट को या किसी एक चीज को छोटे-छोटे टुकडों में या भागों में तोड कर उसको हम अलग-अलग समझाते हैं फिर उसके बाद अलग-अलग चीजों को जब हम समझ लेते हैं तो उसका वो पूरा स्वरूप हमें समझ में आता है मुख रूप से ये भासा का जो सिक्षन होता है उसमें इसका प्रियोग बहुत लाबदायक होता है ब्याकरण का कोई पार्ट पढ़ाना हो या कोई कहानी पढ़ानी हो तो उसमें विश्लेशन विधी का प्रियोग ये आता है कि मालीजे आपको संग्या पढ़ाना है तो उसमें अलग-अलग कुछ संग्याओं को अलग कर लीजे कहानी बड़ी है तो उसको कुछ पार्टों में तोड़ के फिर उसके माध्यम से विशलेशन करके बच्चों को समझाएं तो एक तरह से भासा सिक्षन वो भी ब्याकरण और कहानी के लिए इसका प्रियोग काफी लबदायक होता है इसके बाद संस्लेशन विधी, सिंथैसिस मेथड ये ठीक विशलेशन विधी का उल्टाया विप्रीध होती है जिसमें जो अलग-अलग भाग होते हैं पार्ट्स होते हैं उनको जोड के आपस में सिक्षन किया जाता है एक तरह से पु spikes ले जाने वाले होती है प्राय होता क्या है कि कक्षार में हमें विशलेशन वर संस्लेशन दोनों विधियों का प्रियोग करना चाहिए जहां जैसे ही विश laisser और विद्याथियों की जरूरत हो उसके हिसाब से हमें कभी शंस्लेशन और कभी विश्लेशन विदी का प्रियोग करना चाहिए फिर उसके बाद आता है आगमन विदी इंडक्टिव मेथड इसके जो जनक है वो फ्रांसिस बेकन है प्राया इस विदी में होता क्या है कि छोटे-छोटे कई उदारणों के माध किसी ब्यक्ति का नाम लें कि हरमेश मरंशील है फिर दूसरे ब्यक्ति का नाम लें वो मरंशील है फिर इस तरीके से हमें एक बड़े निशकर्ष पर जा सकते हैं कि क्या कोई ऐसा ब्यक्ति है जो कभी नहीं मरेगा तो उसका जबाब मिलेगा कि नहीं तो इस तरह से कई इसके बाद निगमन विधी होता है, इंडक्टिम मेथड, इसके जो जनक हैं, प्रवर्तक हैं, वो अरस्तु हैं, ठीक इसमें भागमन विधी का उल्टा प्रोच अपनाया जाता है, इसमें पहले आपको कोई थिवरी, सिध्धान्त या सुत्र बता दिया जाता है, उसके एक दूसरे से समयनुद करके पढ़ाएं, तो जादा अच्छे पैड़ा हैं, उसके बाद प्रशनोत्तर विधी या सुकराती विधी होती है, बहुत चर्चित विधी रहती है, सुकरात का आपनाम सुने होंगे, कि वो चौराहों पर जाते थे, और किसी को भी कठा कर लेते जाते हैं, खोच रोचक और जिग्याशु प्रवृत के सवाल पूछते हैं, फिर उनके माध्यम से जवाब देते हैं, फिर उन जवाबों कोई सवाल होता था, इस तरह से प्रकृरिया चलती है, जिसके माध्यम से एक पहटर सिक्छन किया जासकता है, निश्तित रूप से ये भी काफी प्रभावसाली विदी है, इसे प्रस्मुत्तर विधी या सुकराती विधी कहते हैं। अगली जो विधी है, प्राब्लम साल्विंग विधी, समस्या समाधान विधी, इसकी भी जो उत्पत हुई है, वो जो प्रवाजन बाद प्रेग्माटिजम जान डिवी का था, उससे हुई है, इसमें भी करके सीखने पर बल दी आयाता है, कि छोटे-छोटे समुओं में बच किया जा सकता है, फिर उसके बाद आता है वारतालाभ विधी discussion method, वारतालाभ विधी में जिसको हम कहते हैं, कि बातचीत के माध्यम से शीखना, कोई समुव होता है, उनको कोई क्रिया या कोई कार दे दिया जाता है, और उनसे कहे दिया जाता है, कि वो आपस में सहयोग ले में एक सहयोगी की भूमिका में सदव उनके साथ बना रहता है इसके माध्यम से जो बच्चों में सामाजिक्ता का गुण होता है तमाम तरह के जो कौशल होते हैं सामाजिक्ता इन सब का विकास किया जा सकता है सभी बच्चे एक दूसरी की जरूरतों को समझने की कोशिश करत तो ये भी एक discussion method भी विशेवर प्रकित के अनुसार कच्छा में इस्तिमाल की जाने वली बहुत ही प्रभावसाली तक्नीक है next जो method है वो tutorial method जैसा कि आप सब जानते हैं कि इसका नाम ही जो tuition या tutor से ही पना है कि इसमें समोष सिक्षण नहीं किया सकता व्यक्तिगत या एक दो लोगों को विश्तरित रूप से समय देकर उनकी कमियों को जानकर उनकी समस्याओं को हल करने की कोशिश की जाती है एक तरह से इंटेंसिब teaching का माध्यम होता है गहन सिक्षण का माध्यम होता है जिसमें उप्चारात्मक सिक्षण या remedial teaching होती है कि बच्चे की क्या समस्या है उसका पता लगाएं उस समस्या कि अनूप फिर हम उसको अध्यान करें जो उसके मार्ग में कठनाईयां उसको जवलन्त और वाद बिवाद या गंभीर मुद्दा समस्या उठा देते हैं और उस पर ग्यानारजन करने के लिए चिंतन करने के लिए उनके मन मस्तिस में एक हलचल पैदा की जाती है और फिर उनके सवालों और जवाबों के माध्यम से उनकी स्रिजनात्मता और चिंतन अस साथ ही ब्रेन इस्टाल्मिंग के माध्यम से वो अपने मन मस्तिष पर बल देकर कई आयामों से कई पहलों से सोच कर यह अपनी एक मामसिक सोच और सम्रिद्धिका विस्तार करते हैं सिखण बिधी के बाद जो अगला बिद्ध है जिस पर हम लोग डिसकस करने जा रहे हैं वो है सायक सिखण शामगरी या जिसे टीलेम करते हैं टीचिंग लर्निंग मैटेरियल टीलेम जो होता है यह ऐसी बिधी कोई तरीका या प्रडाली हो सकती है जिसके माध्यम से हम किसी भी विशय या किसी विशय के किसी टापिक को बहुत ही रोचक तरीके से और सहाजयों समझने योगे बना सकते हैं और इसके लिए जरूरी होता है कि जो सिच्छक है उसे छात्रों की कौन सी सारीरिक और मानसीक जरूरते हैं उन सबको ख्याल में रखते हुए हमें एक विशय प्रकार के सायक सिच्छन सामगरी का प्रियोग करना चाहिए और वो सायक से छण सामागरी ऐसी हो, कि जिसमें अधिक से अधिक बच्चों की घ्याने अंद्रियों का इस्तेमाल हो सके है। जैसे जब आप के ओल बोलते हैं, बच्चा के ओल सुनता है, तो मात्र एक घ्यानें अंद्रिय उसकी कान कान कर रही होती है, जब आप उसको दिखाने लगते हैं तो वो आँख भी काम करने लगती है, उसको टच कराने लगते हैं तो उसकी तचा भी काम करने लगती है। इस तरह से जैसा की कहा भी गया है कि sense organs are the gateway of knowledge. जो ग्यानेंद्रिया है वो ग्यान की द्वार होती हैं जितनी ज्यादा सेंस आरगन आपकी लर्निंग में इन्वाल्व होगी कक्षा में आप जितने ज्यादा से ज्यादा बच्चों को ग्यानेंद्रियों को प्रयोग करने के लिए प्रेदिक करेंगे उतनी उनकी जो लर्नि टेकनालजी या सैचिक तक्नीकी है या जो नए-नए आविस्कार हो रहे हैं उन सारे बैज्ञानिक और तक्नीकी के आविस्कारों का तक्षा सिक्षण में भी प्रयोग किया जा रहा है एक सामगरी ग्रूप में ताकि जो है सिक्षण अधिगम की प्रक्रिया इस तक्रीकी बोचक और उपयोगी बनाया जा सके ताकि जो बच्चों की लर्निंग हो शीखने की प्रक्रिया हो ज्यादा से ज्यादा प्रभावशा लिए तो टीलेम जो होता वो कितनी प्रकार्क होता है थोड़ी सिस पे भी चर्चा हम लोग कर लें कि जो टीचिंग लर्निंग मटेरि होती है उसे हम अलग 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 द्रिष्ट कॉंड के आधार पर अलग अलग भागों में बांटते हैं तो पहला अगर हम द्रिष्ट कॉंड देखें नजरिया देखें जिसको हम कह सकते हैं कि इंद्रियों के प्रियोग के आधार पर की कॉंड कॉंड से यरिंदिया या इ विज्यूवल टीलम और उसके बाद आडियो विज्यूवल टीलम बिल्कुल असपस्ट है मुझे लग रहा है कि इसमें बहुत ब्याख्या करने की जुरूतनी इस्त्रब वो टीलम है जिसमें बच्चे के वल सुनते हैं जैसे टेप रिकार्डर वगरा रेडियो वगरा प्रा चार्ट हो ग्राफ हो या कोई भी चीज हो फिल्म हो और जब सर्वद्दिप्स की बात करते हैं तो आडियो विज्यल दोनों होता है कि वो सुने भी और देखे भी तो इस तरह से अलग-अलग प्रकार के टीलम से हैं उनका अंपरियोग करते हैं उसको आप अलग-अलग तर है कि शाफ्ट वेर में अजो टीलम साते हैं ुस में जैसे चार्ट, डस्टर, किताब या ऐसे टीलम जिनको आप छू सकते हैं प्रियोग कर सकते हैं महसूस करते हैं, हाड़ वेर में प्रोग्रामिंग वगर आती हैं, फिल्म स्ट्रिप्स होती हैं, उसका प्रियोग किया जाता है, और उसके आधार बाद अगर हम देखें कि प्रोजेक्शन के आधार पर या प्रक्षेपन के आधार पर देखें कि नहीं उसका प्रियोग किस तो वो प्रक्षेतित और अप्रक्षेति प्रोजेक्टिव और नान प्रोजेक्टिव टीलम्स होते हैं प्रोजेक्टिव T.L.M.S. वो होते हैं जिनको किसी डिवाइस के माद्यम से आप किसी परदे पर या दिवाल पर उसको किसी उकरण के माद्यम से प्रोजेक्ट करते हैं और उसको फिर बच्चे देखते हैं तो उसमें आपके पावर पॉइंट पीपिटी या स्लाइट अलगलग बदलते हुए उसके अनुशारा गरीक अध्यापक परियोग करता है तो निश्चित रूप से वो सिक्षण के अपने इफेक्टिविनिस्ट को बढ़ा सकता है इसके बाद अगला जो एक महुत महत्पूर प्रक्राण है जिसके कई बार सिक्षण अभिजुच का उसमें जो सीखने के साधन होते हैं या जो टी एलेम्स होते हैं वह किस तरीके से प्रभावी होते हैं या किसका कितना प्रभाव पड़ता है इसी के आधार पर एडगर ने एक कोन बनाया था शंक बनाया था और उस शंक में जो है नीचे से लेके उपर तक वर्गी करण किय था कि नहीं कौन सा जो अस्थर है वो शीखने का सबसे प्रभावी है और सबसे कम है तो उन्होंने उपर से वर्गी करण किया था जैसे हम संक को जब डिवाइड करेंगे तो उपर वाला जो भागोगा उसमें थोड़ा सा कम एरिया आएगा जैसे ऐसे नीचे बढ़ते जाए तो उसका एरिया बढ़ता जागा आता एक तरह से कह सकते हैं कि जो शीखने की ग्रती होती है वो कौन-कौन से ऐसे माध्यम है जिनके माध्यम से सीखने की प्रक्रिया ज्यादा प्रभावी होती है उसको उन्होंने एक कोन पर संक पर प्रदर्शित किया जिसको हम एडगर सीमबल इस सबसे निम्नास्तर का शीखना कहा जाता है बहुत कम इस से बच्चा आरजित करता है वरबल सीमबल से यानि सांतिक संकेतों के माद्धम से अब बच्चों को कोई nationalि tis जब बताते हैं सुनाते हैं बोलते हैं तो व शीखता है यह सबसे कम प्रभाव्य य०्ट से जो दूसरा आता है वो visual symbols अगर देखने वाली कोई चीज है जिसको देख के सीखा जा सकता है तो उससे सुनने वाले से जादा सीखने की प्रवित्थी होती है अगर आप कोई चीज सुनते हैं तो भूल जाते हैं देखते हैं तो थोड़ा और जादा याद रहता है उसके बाद तीसरा जो आता है radio recording still pictures रेडियो की जो recording है जिसको आफाला कि ये radio recording थोड़ा सा प्राचीन हो रहा आज के समय में या still pictures का सकते हैं कि जो पहले के चलचित्र बन्चे थे जिसमें आवाज नहीं थी और motion यह तो तो इस तरी picture काते हैं उसका नंबर आता है फिर उसके बाद आता था motion pictures and TV की ऐसे film या चित्र जो पूरी तरह से जिसमें बोलने और चलने वाले द्रिश होते हैं या television होते हैं उसके माध्यम से ज्यादा शीखता है फिर उसके बाद आता है प्रदर्शनी, exhibition प्रदर्शनी के माध्यम से पिछले उपर के जितने भी हैं उनसे ज्यादा आधिगम होता है प्र Social science में भी इसका इस्तमाल किया आता है कि आप बच्चों को मैदान में ले जाएं या कहीं बाहर किसी चीज को ले जाएं और दिखाएं और उसको as it is दिखा के चीजों को बताएं समझाएं तो उसके माद्यम से वो ज़्यादा अच्छे तरीके से समझना आता है फिर उसके बाद आता है डिमांस्ट्रेशन कोई भी चीज एक दम उसका हूँ बहु शही प्रतिरूप माडल लाके बच्चों के सामने अगर हम डिमांस्ट्रेट करें प्रदरसन करें तो वो सीखना और प्रभावसाली होता है फिर उसके बाद आता है ड्रैमेटिक प्राइटिसिपेशन कि अगर कोई भी चीज बच्चों को आप सिखाना है तो उनके सामने अगर ड्रामा के माद्यम से नाटक के माद्यम से और जिसमें वो खुद भी इन्वाल होना आप भी वो ड्रामा नाटक अभिनय करें और उनको भी इन्वाल करें तो उससे वो और ज्यादा तरीके से सीखते हैं उसके बाद फिर कंट्रीब्ड एक्स्पिरियंसे होता है कि वो जो चीजें किसी गत्विदी या क्रिया कलाप में सामिल हो रहे हैं सीख रहे हैं फिर उनसे पूछा जाए कि नहीं उ उन्होंने क्या बिचार किया है उसकी क्या थिंकिंग है वो अपने अन्भों को बताएं तो इस तरह से इसको हम कहते हैं क्ट्रीब्ड एक्स्पिरियंसे वो ज्यादा बहतर तरीके से सीखते हैं फिर उसके बाद आता है Direct Purposeful Experience कि प्रत्यक्रीब से कोई उत्यस से युक्त ज इसमें कौन किसके माध्यम से जादा अधिगम होता है, तो उपर से जैसे ऐसे आप नीचे आएंगे, सीखने की धर जो है, वो बढ़ती जाती है, उसके बाद जो अगला बिंदु आता है, कि वो टीचिंग लर्निंग माटेरियल जो होता है, टीलम में कौन कौन से वो प्राप करें, वो ज्यादा से ज्यादा परिशिद्ध हो, एकुरेट हो, जो भी चीजें दिखाए और बताए, वो सुद्धता उसमें ज्यादा हो, त्रोटी या कमियों की गुंजाई, कम से कम, संबध्धता, जो भी टीलम में आप ले रहे हैं, वो किसी भी लर्निंग एक्टिवि जिसमें काल्पनिक्ता का समावेश कम से कम हो, असलियत और सच्चाई के वह ज्यादा से ज्यादा करीब हो, वो यथार्थ चीजें दिखा रहा हो, बता रहा हो, तो उसका ज्यादा प्रभाव बच्चों के उपर पड़ता है, ये भी एक गुण और विशेश्ता होनी चाहि उसके बाद रोचकता, ये तो बहुत ही हमबिंदु है, अगर हमारा टीलम रोचक नहीं है, तो बिल्कुल बच्चे देखेंगे नहीं, उनको आनंद नहीं आएगा, और फिर टीलम के हमारे जो करियोग का उदेश है, वो बेकार नज़र आएगा, अनुकूल था, बच्चो प्रभावसाली होती है, परिस्थितियों और विशय वश्ट के अनुकूल होना चाहिए, वो टीलम के, कम समय लेने वाली, जो टीलम सो हो, वो कम से कम समय ले, क्योंकि कोई भी बहुत लंबे समय तक किसी चीज़ को देखना है, बच्चे तो खास करके और भी कम समय तक अप पिर सही बात होती है कि आप कहां से इतने टीलम लाएंगे, बनाएंगे, क्या करेंगे, उसकी कीमत कास्ट एफेक्टिव हो, उपलबदता हो, आसानी से वो मिल सके, ये सारी चीज़ों का हमें ध्यान रखना चाहिए, और ये उसके सिध्धानत हैं या गुड़हम कह सकते है फिर बात आती है कि इसके प्रियोग में हमें कौन-कौन सी शावधानिया बरतनी चाहिए, तो टीलम के प्रियोग करते समय हमें कुछ मुख्य बातों का ध्यान रखना चाहिए, कि जैसे जो भी टीलम हो, बिसे और प्रकरण के अनुरूप हो, जो लर्निंग आउटकम्स हैं अधिगम के प्रतिफल हैं, उनके प्राप्ति में सहायक हों और इसमें अनावस्यक जो सामगरी हैं, उनका प्रियोग केवल दिखावे के लिए न किया गया हो, बलकि उसका कोई न कोई एक बहतर उदेश और मक्सद हो, और प्रियोग करते समय ये देखें कि नहीं, जब अनाथा वो एक उपहास और हसी का पात्र बनेगा, जब उसकी जरूरत है तब उनको दिखाएं और बच्चों को वो रोचक लगे, समय कम ले, ताकि वो आसानी से वोज़ा अधाड़ा है, उसको अस्पस्ट करता हुआ नजर आए